दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Asia Telecom, मैं हूं devratn Agarwal और आज मैं आपको बताऊंगा कोराट की dc supply machine की सेटिंग कैसे की जाती है। और एक बिल्कुल न्यू ब्रांड मैंने ख़रीदी है और मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ थोड़ा सा। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो आपको dc supply machine दिख रही होगी वो फोमकॉन्ग की दिख रही होगी। ये आईफोन के लिए एक्चुअली यूज़ की जाती है। जैसे कि इसमें आप देख रहे होंगे जो आखिरी में पॉइंट के बाद जो डेसिमल्स होते हैं, जो डेसिमल्स के बाद में जो आपको जीरो दिखाई देंगे वो आपको 4 जीरो दिखाई देंगे। ये यहाँ पर CPU के डिटेक्टिंग करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, ये बहुत अच्छी है, फोमकॉन्ग वालों की है ये मशीन। और उसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं 2 एम्पियर वाली जो मशीन है, जो आम यूजली आप सबको तो पता होगा है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि 5 एम्पियर की अगर आपने किसी भी चैनल टाइप की, जैसे मैंने खरीदी है चैनल वाली जिसमें channel M1 M2 M3 है, अगर वो आपने परचेज़ की है तो उसकी जो सेटिंग है वो किस तरह से की जाए, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो बिल्कुल आपके सामने अनबॉक्सिंग करूँगा मैं। ये देखिए, ये मैं आपको यहाँ दिखाना चाहता हूँ। तो ये मशीन है और इस मशीन के साथ में एक आपको जो यहाँ पे मिलेगा ये इसका केबल है, पावर केबल है, ये देखिए। तो ये अनबॉक्सिंग है, प्लस आपको टेक्नीशियंस को अगर जो काम करते हैं तो ये वीडियो उनके लिए खास है क्योंकि मैं इसमें dc supply machine की पूरी सेटिंग बता रहा हूँ। और ये आपकी केबल है। यहाँ पर देखने की बात यह है कि इसके साथ जो ये चाइनीज़ केबल है, एक्चुअली जो चाइना वाले केबल जो चाइना में प्लग होते हैं ये उनकी केबल है। तो इसके लिए हमको अलग से एक एडाप्टर ये लेना पड़ेगा, या तो जो एक्सटेंशन बोर्ड आते हैं आप उसमें इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, तो ये बोर्ड रख लेते हैं हम अलग। ये मैनुअल आपको मिलेगा, नॉर्मली जो हर एक में मैनुअल मिलता है, क्या स्पेसिफिकेशंस है, किस तरह से काम कर सकते हैं, पर सारी चाइनीज़ भाषा में है तो हमारे किसी काम का नहीं है। और आपको काफ़ी हैवी मशीन इसमें आपको देखने को मिल जाएगी। ये देखिए, इस तरह की ये मशीन होगी। देखिए पीछे आपको फ़ैन दिखाई दे रहा होगा और इस तरह की आपको ये मशीन देखने को मिलेगी। पैकिंग काफ़ी अच्छी है, पकड़ने के लिए काफ़ी अच्छी ग्रिपिंग दी हुई है, जैसे जिस तरह से देखिए मैं पकड़ रहा हूँ यहाँ पर। अच्छा, हम क्या करते हैं, अपनी पुरानी मशीन को हटा देते हैं और यहाँ पर इस मशीन को इसमें डाल देते हैं, ये हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, पावर केबल हम यूज़ कर लेंगे। और आप एक चीज़ नोटिस कर रहे होंगे कि इसमें आपको एक चीज़ नहीं आई है, जो है वो उसकी डीसी केबल। तो डीसी केबल दोस्तों नॉर्मली बाज़ारों में मिल जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, 20 रुपये में वो केबल मिल जाती है, या तो आपको पुरानी डीसी के साथ वो केबल आपको देखने को मिल जाएगी। देखिए यहाँ पर आपको मशीन दिखाई दे रही होगी। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया है। तो चलिए देखते हैं टेक्निकली किस तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं और क्या इसके में आपको बटन ये दिए हुए हैं और इस बटन का क्या काम होता है। जनरली ये लोग मंगा तो लेते हैं पर बहुत सारे लोग इसको मंगाने के बाद भी यूज़ नहीं कर पाते, और मैंने देखा वो यूट्यूब में वीडियो देखते रहते हैं, इसलिए मैंने यूट्यूब में एक वीडियो बनाने का सोचा कि इसको मैं और अच्छे तरीके से इसको आपको बता सकूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं, इसमें यह है पावर बटन, जिससे आपको फ़ोन बंद और चालू होगा। ये तो आपको पता ही है, प्लस माइनस यहाँ पर आपको ग्राउंड और वोल्टेज के लिए दिया हुआ है, ताकि आप यहाँ से डीसी करंट पावर सप्लाई को ले सके। दूसरा यहाँ पर आपको एडजस्टमेंट दिया हुआ है जो वोल्टेज को एडजस्ट करता है और एम्पियर को एडजस्ट करता है, और उसके साथ में ये आपको दिया हुआ है वोल्टेज और करंट को एडजस्ट करने के लिए। और मसला अगर मैं आपको बताऊं, अगर मान लीजिए मुझे ये अभी 31 वोल्ट पर है, आप जैसे कि देख रहे होंगे 31.00 मतलब 31 वोल्टेज। मान लीजिए इसको मुझे कम करना है और 5 वोल्ट पे करना है, तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, पहली तो चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि पहले आपको ये ऑन ऑफ बटन को दबाना है। यहाँ पर आपको एम्पियर शो नहीं होना चाहिए। जैसे ही आपने इसको दबाया और अगर आपको ये एम्पियर शो नहीं होगा तो इसका मतलब है तभी आप इसको यूज़ कर पाएंगे। दूसरी चीज़, अब आपको यहाँ पर ये वोल्टेज करंट का जो बटन दिया हुआ है आपको इसको दबाना है और देखना है कि ब्लिंकिंग कहाँ हो रही है। जैसे कि आप देख रहे हो ये 1 पे ब्लिंकिंग हो रही है, क्योंकि मुझे इसको करना है 4 वोल्ट पे, तो मैं इसको लाऊंगा 4 वोल्ट पे। देखिए यहाँ से, और इसको तो आप जैसे कि देख रहे होंगे यहाँ पर ब्लिंकिंग, सो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि जैसे ही मैं इसको दबाऊंगा और ये ब्लिंक होने लगेगा, तो यहाँ पर एडजस्टमेंट दिया हुआ है कि अगर मुझे इसको ब्लिंक करना है तो इसको ब्लिंक करूंगा और इसको ब्लिंक करना है तो इसको ब्लिंक करूंगा, या फिर 0 को या फिर इधर। तो ये पॉइंट टू पॉइंट आपको राइट टू लेफ्ट करता रहेगा। तो चलिए हम एक को करते हैं 4 पर। चलिए अभी देखिए ये आ गया 4 वोल्टेज। जैसे कि आपने देखा कि मैंने यहाँ पे डायरेक्ट 4 वोल्टेज लिया है। अब मुझे करना है एम्पियर को 5 एम्पियर पे सेट, तो मैं वापस ये दबाऊंगा और अब एक और बार दबाऊंगा। अब देखिए नीचे आ चुका है, अब ऑलरेडी 5 एम्पियर पर सेट है। अगर मैं चाहूँ तो इसको मैं कम ज़्यादा कर सकता हूँ, जैसे कि देखिए 5, तो यहाँ से मैं ये देखिए 1 2 3 4 एम्पियर 5, तो इस तरह से मैं एम्पियर को कम ज़्यादा कर सकता हूँ। और यहाँ पे मैंने 5 एम्पियर को सिलेक्ट कर लिया है। आप थोड़ा सा और मैं इसको जूम करके दिखाता हूँ, I hope कि आपको दिख रहा होगा और अच्छे से समझ में आपको यहाँ पर ताकि आ जाए।
अब मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ कि ये जो M1, M2, M3 है ये आपके सब चैनल हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये मैंने 4 वोल्ट पे किया हुआ है और 5 एम्पियर पे, तो मैं इसको M1 में टिक कर दूंगा। अब देखिए जैसे मैंने M1 में टिक किया तो उसमें ऑलरेडी बता दिया कि 4 और 5.1 वोल्टेज मेरा सेट है। अब मैं M2 में जाऊंगा तो आप जैसे कि देख रहे हैं जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है इसमें ऑलरेडी एंटर है वो है 26 वोल्टेज और 5 एम्पियर। यहाँ पे मुझे वापस इसको करना है। अब जैसे मैंने ऑलरेडी 4 वोल्ट पे सेट कर लिया तो मैं चाहता हूँ कि 4 वोल्ट पे मैं कम एम्पियर पे भी सेट करूँ, तो मैं इसको 3 एम्पियर या 2 एम्पियर पे सेट करूँगा। तो पहले तो मैं इसको 4 वोल्ट पे लाऊंगा, तो इसलिए मैं फिर सबसे पहले ये वाला वोल्टेज और एम्पियर वाला करंट वाला बटन दबाऊंगा और जैसे दबाऊंगा फिर मैं इसको कम करूँगा। तो आप देखेंगे यहाँ पर मैं इसको 4 वोल्ट पे कर दूंगा। अब मुझे 4.2 करना है तो मैं इसको दबाऊंगा, ये राइट और लेफ्ट वाले को, राइट और लेफ्ट वाले को, ताकि ये इस पर आ जाए। और ये हमको विद इन कुछ सेकंड करना है, क्योंकि आप जैसे कि देखेंगे कुछ सेकंड वाली ऑटोमेटिकली एडजस्ट वापस ही वो अपनी सेटिंग पे आ जाता है। तो ये दबाया और जैसे मैंने इसको कर दिया, देखिए 4.2 पे अब ये सेट हो चुका है। अब आपको कुछ नहीं करना है, तो आप रुक जाएंगे तो अपना ऑटोमेटिकली वो सेट हो जाएगा। अब मुझे एम्पेयर को चेंज करना है तो मैं एम्पेयर पे इसको दबाऊंगा और इसको मैं 3 एम्पेयर पे कर दूंगा और इसको मैं 0, तो ये 3 एम्पेयर पे एक मेरी सेटिंग हो चुकी है। सो अब ये M2 है। अब देखिए M1 दबाया तो वो और ले लिया 4 और 5 एम्पियर, और M2 दबाया तो ले लिया 4 और 3। अब ये मेरी तैयार हो गई है। जैसे मैंने M1 दबाया तो यहाँ पर 4 और 5 आ चुका है। अब मुझे ऑन ऑफ दबाना पड़ेगा, तो अब ये मेरी तैयार हो चुकी है। दूसरा, जैसे ही मैंने M2 दबाया फिर मुझे ऑन ऑफ दबाना पड़ेगा। अब ये मेरी रेडी हो गई है ताकि मैं मोबाइल में लगा के इसको ऑन कर सकूँ। अब आप देख रहे होंगे मैं M3 use कर रहा हूँ। अब मैं इसको 5 एम्पियर पे लेता हूँ और जो करंट लेता हूँ मैं 1.8 वोल्टेज पे लेता हूँ। सो ये देखिए इस तरीके से मैंने वोल्टेज को 1.8 वोल्टेज किया है और एम्पियर को मैं वैसे ही रहने दूंगा और मैं उसको छोड़ दूंगा तो ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा और उसको मैं कर दूंगा M3 पर। तो अब M2 मेरा सेट है 4.2, 3 ampere, M3 1.8, 5 ampere, M1 4 voltage 5 ampere. M4 को मैं रखता हूँ यहाँ पर 2.8 वोल्टेज में, या फिर अगर मान लीजिए मुझे बूस्ट करना है, मैं चाहता हूँ कि मैं बैटरी को बूस्ट करूँ और मैं यहाँ पे 12 वोल्ट में इसको सेट कर दूंगा। देखिए तो ये मेरा 12 वोल्ट पे सेट हो गया। अब मुझे कभी भी बैटरी को बूस्ट करना है तो मैं सीधे M4 दबाऊंगा, ऑन ऑफ करूंगा तो वो सेट हो जाएगी। या मुझे बैटरी को चार्ज नहीं करना है, मुझे अपने कस्टमर के फ़ोन में सेट करना है तो मैं M1 दबाऊंगा, ऑन ऑफ करूंगा, रेडी हो जाएगा। या तो मुझे अगर मान लीजिए एक एम्पियर का इशू जा रहा है और मैं कम एम्पियर पे फ़ोन को चालू करना चाहता हूँ तो मैं M2 दबाऊंगा और ऑन ऑफ करूंगा, सेट मेरा चालू हो जाएगा। या तो मुझे कम वोल्टेज यूज़ करना है किसी सेकेंडरी लाइन पे काम करने के लिए, तो मैं M3 दबाऊंगा, ऑन ऑफ दबाऊंगा और ये मेरा चालू हो गया। अब हम बात करते हैं ऊपर के ये तीन बटन की। तो देखिए दो तो ये प्रोटेक्शन दिए हुए हैं, जिसमें ये OVP मतलब ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शंस और ये OCP मतलब ओवर करंट प्रोटेक्शंस। तो देखो एक तो हो गया वोल्टेज और एक हो गया करंट। तो ये ताकि आपको ओवर वोल्टेज, ज़्यादा वोल्टेज आने से ये प्रोटेक्ट करेगा। वैसे ही ओवर करंट मतलब ज़्यादा करंट के फ्लो होने से ये आपको प्रोटेक्ट करेगा, जो कि नॉर्मल dc supply machine में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। और आप देख रहे होंगे लॉक का बटन, यहाँ पे लॉक लिखा हुआ है। आप थोड़ा सा इसको सुनिएगा, जैसे ही मैं इसको दबाऊंगा, क्योंकि फॉर एग्जाम्पल कोई भी हो सकता है इसको छेड़ सकता है। जैसे मैंने इसको दबाया और ये एडजस्टमेंट मांग रहा है कि कम करूँ या ज़्यादा, तो मैं अगर लॉक दबाऊंगा, अब देखिए एक आवाज़ आई होगी बीप, हो सकता है आपको सुनाई ना दी हो, पर एक आवाज़ आती है बीप। अब आप देखेंगे कि आप ये जितना भी दबाएं आपको ये चेंज नहीं होने वाली है। कोई भी बटन आप दबाओगे तो कुछ भी चेंज नहीं होगा क्योंकि लॉक हो चुकी है। पर अब जैसे इसको दबाएंगे, जैसे बीप आई है, अब आप देखेंगे कि आप कोई सा भी बटन चेंज करेंगे तो ये आपकी चेंज हो जाएगी। सो इस तरीके से आप इस dc supply machine को यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको समझ में आया हो और आपने इससे कुछ ना कुछ सीखा हो। अगर अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मैं आपको इसी तरीके से नए नए टूल्स आपको बताऊंगा और किन टूलों का क्या यूज़ होता है। जैसे अगर मैं इस तरह के बात करूँ कॉटन के पेपर की या कॉटन के कपड़े की या इस तरह के मैं पेस्ट की बात करूँ, काफ़ी अच्छे मैं टूल्स के आपको रिव्यू दूंगा ताकि आपको पता चल सके कि टूल्स में क्या इंपॉर्टेंट है एज अ बीइंग टेक्नीशियंस। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको कोई शॉप लेके नहीं बैठा हूँ कि टूल्स बेच रहा हूँ या ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं चाहता हूँ कि एज अ बीइंग टेक्नीशियंस जो हम यूज़ कर रहे हैं, जो इंस्टीट्यूट यूज़ कर रहा है, वही एक स्टूडेंट भी अपने शॉप में यूज़ करे। आपने देखा होगा कि तरह तरह की SMD machine बेची जा रही है। उस मशीन में आपको देखने को मिला होगा कि आयरन भी लगा होता है उस मशीन में, ऊपर हीटिंग प्लेट भी दे देते हैं, मतलब सब कुछ दे देते हैं। मैं आपको बेस्ट SMD machine बताऊंगा, अभी मैं इसको रिव्यू करूंगा। मैं आपको दो मशीन के रिव्यू करने वाला हूँ। एक करने वाला हूँ SMD आपका 857 DW plus और 861 DW। सो ये दोनों मशीन को मैं रिव्यू करने वाला हूँ और रिव्यू के वीडियो के लिए आप ज़रूर वेट कीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यहाँ पे मैंने बहुत कुछ डालने वाला हूँ अपने चैनल पे। हमारे चैनल पर डालते हैं अपने हमारे स्टूडेंट के रिव्यू प्लस हमारे इस तरह के वीडियो और साथ में मेरे मोटिवेशनल कुछ वीडियो। अगर आपको पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और बताइए कि और आपको किस तरह के वीडियो चाहिए, आप नीचे कमेंट कीजिए, उस तरह के वीडियो मैं लाने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों यहाँ पर मैं बात करता हूँ, आप लोग बोलेंगे मेरे से कि सर ट्रेसिंग पे एक वीडियो बना दो <laughs> या बोलेंगे सर इस तरह की सेकेंडरी लाइन प्राइमरी लाइन पे। तो दोस्तों मैं सच बताऊँ कि वीडियो से आप टूल्स के बारे में जान सकते हैं, किसी भी चीज़ के बारे में जान सकते हैं, पर सीखने के लिए और प्रैक्टिकली जब आप अनुभव लेते हैं तो आपको सामने ही आना पड़ेगा। सो किसी भी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कीजिए, मैं नहीं बोलता मेरे को ज्वाइन कीजिए, अगर मुझे ज्वाइन करना है तो ऑब्वियस है कि आपको ये चीज़ नॉलेज होगी कि आपको कैसे मुझे ज्वाइन करना है। नीचे दिए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। बाकी अगर आपका कॉल नहीं लग रहा है तो वेट कीजिए, दिन में 5 और दिन में 12 और 5 बजे के बीच में ही कॉल कीजिए। शाम के टाइम पे बिल्कुल कॉल मत कीजिए दोस्तों, क्योंकि शाम के टाइम पे हम भी किसी के कॉल नहीं उठाते हैं और ना ही सुबह। आप कॉल कीजिए 12 और 5 बजे के बीच में। अगर मैं बात करूं कि किस तरह की, अगर मैं एक माइक्रोस्कोप का एक अच्छा आपको रिव्यू वीडियो दूंगा और बताऊंगा कि किस तरह का एक एज अ मेन टेक्नीशियंस की क्या रिव्यू है। दोस्तों मैं अगर एक शॉप लेके बैठ जाऊं जिसमें मैं सामान बेचूं तो मैं अपने घटिया सामान को भी अच्छा बता के बेचूंगा, पर अगर मैं वही सामान, क्योंकि इसलिए मैं वही सामान आपको बता रहा हूं जिसकी मार्केट में वैल्यू है और जो इंस्टीट्यूट चला रहे हैं। आप देखे होंगे कि आपको बेचे तो बहुत सारे इक्विपमेंट जा रहे होंगे, पर वो खुद अपने इंस्टीट्यूट में क्या वो इक्विपमेंट रखे हैं? बिल्कुल नहीं। थोड़ा सा नोटिस कीजिए, जज कीजिए और उसी के बाद में अपना पैसा लगाइए, उसी के बाद में वो सामान खरीदिए। क्योंकि अगर वो अपने इंस्टीट्यूट में भी वो चीज़ नहीं लगाया, अगर उन्होंने कुछ अच्छी चीज़ लगाई है तो अच्छी चीज़ ही खरीदिए। आप अगर 2,500-3 हज़ार रुपये की मशीन खरीदते हैं ये सोच के कि सस्ता है और 4,000 रुपये में कोई अच्छी मशीन आ रही है, तो मुझे लगता है कि 4,000 की मशीन खरीद लेना चाहिए, क्योंकि 2,500 से भी आप 15,000 का मोबाइल बना रहे हैं और 4,000 से भी। तो अच्छी बात यह है कि अच्छा मोबाइल जो भी आपका कस्टमर का है वो बनना चाहिए, उसमें फॉल्ट नहीं जाना चाहिए। क्योंकि किसी भी इंस्टीट्यूट गए ना तो आपको सबसे पहले तो ये बोलेगा कि आपके पास जो भी असेंबली है वो फेंक दो और जो मैं बोलूँगा वही लो, तो ही आप ये अच्छा काम कर पाएंगे। सो ये आप मान के चलिए कि ये या तो आप तब सीख पाएंगे जब आप एक अच्छे इंस्टीट्यूट में आ जाएँ, या तब जब आपको लगेगा कि यार इससे तो काम हो नहीं रहा है। तो चलिए दोस्तों, इसी तरह मिलते रहिए और इसी तरह से लाइक करो, प्यार करते रहो, सब्सक्राइब करते रहो। Thank you very much.
तो मैं यहाँ पे कहना चाहता हूं कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता क्या मचा दे। तो इंडिया का नंबर 1 इंस्टीट्यूट कौन है? इंडिया का नंबर 1 इंस्टीट्यूट कौन है? इंडिया का नंबर 1 इंस्टीट्यूट कौन है? इंडिया का नंबर 1 इंस्टीट्यूट कौन है?
वो तो पहले तो हम लोग मोबाइल का मैकेनिक बोलता था, मैकेनिक जो डिस्प्ले निकालने वाला, वो चार्जर कनेक्टर निकालने वाला, वो मैकेनिक नहीं होता है। वो जो जिसका वो अंदर का उसका सप्लाई, ट्रेसिंग, उसका कंपोनेंट के बारे में पता होना चाहिए। वो जो इधर आके सीखा, जो इधर आके सीख सकता है।
तो अब मुझे ये बताओ कि तुम सेटिस्फाई हो यहाँ से?
तो बहुत सेटिस्फाइड।
जब हम सीखें तो बहुत कुछ, हम बहुत जगह ठके भी हैं, ऐसा नहीं है कि लोग मुझे ठगा भी है, लेकिन वहाँ कुछ नहीं मिला और जब मैं यहाँ आया तो मुझे बहुत कुछ मिला।
अपने सेक्शन हुआ भी नहीं है, सेक्शन का हुआ है क्या अपना?
नहीं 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 नहीं, अभी नहीं हुआ।
फिर भी स्पीकर में अगर मैं बोलता हूँ तुमसे कि किसी भी फोन का नीचे की बॉटम कनेक्टर टूटा हो, अच्छा B2B cable टूटा हो, ICO के आसपास के कंपोनेंट से तुम स्पीकर बजा दोगे?
तो वहाँ तो कर देंगे सर अच्छे तरीके से। बिल्कुल बजा देंगे।
ये तुमने यहाँ कुछ प्रैक्टिकल किया है यहाँ?
हाँ हाँ सर।
ये बताओ।
क्योंकि मैं मोबाइल में कुछ अलग डिफरेंट करना चाहता था जो एडवांस लेवल का हो। वो नहीं, वो तो आईसी लगाने वाले वो बैठे हैं, वो नहीं, कुछ डिफरेंट जो फॉल्ट फाइंडिंग आती है वो मेरे से मोबाइल वापस ना जाए शॉप से, ऐसी ऐसा सीखना चाहते, वो कौन सा आता था, वो Asia Teleocm मिला।
तो यहाँ पर आपको मिला। चलिए ठीक है, thank you very much.
दोस्तों नमस्कार। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि अभी तक आपने मेरी बुक जो मोबाइल फ्लैशिंग सॉफ्टवेयर में मैंने बनाई है उसको आपने परचेज़ किया होगा। दोस्तों इसको परचेज़ कीजिए, इसमें मोबाइल फ्लैशिंग का बहुत सारा ज्ञान है और इसमें सिर्फ बातें लिखी नहीं गई हैं, इसमें चित्रों के साथ में बताई गई हैं स्टेप बाय स्टेप कि अगर कोई ड्राइवर किस तरीके से आप इसको ड्राइवर डाल सकते हैं, कौन से CPU की किस तरह से पहचान होती है या फिर मोबाइल में किस तरह से फ्लैशिंग की जा सकती है, तो सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। इस बुक को खरीदने के लिए आपको लिंक नीचे मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपने मेरे mobile repairing ऐप्स डाउनलोड करने हैं तो गूगल प्ले स्टोर में जाइए, लिखिए devratn Agarwal. Mobile repairing से संबंधित वीडियो सर्च करना है तो यूट्यूब में जाइए, लिखिए devratn Agarwal या लिखिए Asia Teleocm. दोस्तों ज्ञान असीमित है, ये आप पर है कि आप उसको कितना पाना चाहते हैं। Thank you.
मित्रांनो, हे सरांची नवीन बुक जी आहे advance mobile chip level repairing सीखिए, हे 10 तारखेला लॉन्च झालेलं आहे. हे तुम्हाला घ्यायचं असेल तर हे तुम्हाला ऑनलाईन भेटेल. या व्हिडिओच्या खाली तुम्हाला एक लिंक दिलेली आहे, त्या लिंकला क्लिक करा आणि तुम्हाला हे तिथून परचेस करता येईल. आता या बुकमध्ये तुम्हाला जे आहे ते पूर्ण डिटेल जे तुम्ही काम करताय किंवा नाही करताय, कंपोनंट लेवल.
हमारे ऐप्स डाउनलोड करने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर में जाकर सर्च बार में Asia Teleocm सर्च करें, Asia Teleocm लिखें और Asia Teleocm लिखने के बाद आपको हमारे mobile repairing ऐप्स जिसमें सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर और भी काफ़ी ऐप्स हैं जिसमें mobile repairing video और mobile repairing tools, mobile repairing software और मोबाइल रिपेयरिंग हार्डवेयर के काफ़ी ऐप्स आपको मिल जाएंगे। इन ऐप्स को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करके लाभ उठाएं।
An ISO 9001 and 2008 Certified Institute. Asia Telecom. Advanced Mobile Repairing Institute. Call for admission 9644139972. Download mobile free repairing Android apps. Link in description.